नए और पुराने टैक्स स्कीम में आ, क्या चुने, इसके बारे में कुछ हमें सजेशन दीजिए, क्योंकि और कुछ स्मार्ट स्ट्रैटेजी है क्या, या फिर कुछ out of the box thinking बताइए जिसके ज़रिए हमारे जो दर्शक हैं उनको क्लियर हो सके कि उनके लिए OldTaxScheme फ़ायदेमंद है या फिर नई टैक्स स्कीम।
पूजा, आपने जैसे हैप्पी न्यू ईयर विश किया, हम ईटी नाउ स्वदेश और टैक्स मंत्र की ओर से केवल ग्रीटिंग्स नहीं, उनको हम कुछ ऐसे मंत्र आज देना चाहेंगे कि जिसके आधार से वो इन रियल सेंस वो कुछ अपना नए साल में एक जश्न मना सकें थ्रू टैक्स सेविंग्स। तो ये जो इसके गुरु मंत्र हम समझें, उसके पहले मैं एक दो Case Studies पेश करके हमारे दर्शकों को और आपको ये बात समझाना चाहूंगा। अब समझ लीजिए कि एक सैलरी टैक्स पेयर है जिसका एनुअल पैकेज 18 लाख का है, उसको 18 लाख रुपया टोटल मिलता है और ये 18 लाख में से अगर वो मान लीजिए पुरानी स्कीम में है और जो पहले था और उसको जो मिलता था डिडक्शंस, एग्जम्पशंस वगैरह, उसका कुछ लिस्ट ऐसे है जैसे हम एक ये ग्राफिक में दिखा रहे हैं। तो एक तो पचास हजार का उसका अपना स्टैंडर्ड डिडक्शन, इसके साथ उसने अगर एक हाउसिंग लोन इंटरेस्ट भी उसने प्लान किया है तो दो लाख रुपया वो लेगा। अलावा एटी सी में केवल एटी सी का डेढ़ लाख नहीं, पर वो एटी सी सी डी एनपीएस में जो एक्स्ट्रा फिफ्टी थाउजेंड भी हो सकता है उसका भी वो निवेश करता है। तो ये दो और दो चार और पचास साढ़े चार लाख हो गया। इसके सिवा खुद का अपना मेडिक्लेम मान लीजिए पच्चीस हजार और अपने माता पिता है उसके साथ रह रहे हैं और उनका कोई मेडिकल एक्सपेंडिचर या उनका मेडिकल प्रीमियम वो पे करता है तो पचास हजार उसको ज्यादा मिल सकता है। तो समझिए सवा पांच लाख रुपए तक के डिडक्शंस वो प्लान कर सकता है। तो अठारह लाख में से सवा पांच लाख हम डिडक्ट करें तो रह गए बारह लाख पच्चीस हजार। तो ये बारह लाख पच्चीस हजार में आपका जो ओल्ड स्कीम के हिसाब से टैक्स होगा वो होगा दो लाख दो हजार आठ सौ। Please keep in mind two lakh two thousand eight hundred. अब ये अट्ठारह लाख आपका नई स्कीम में आप सैलरी का पैकेज ऑफर कर रहे हैं तो इनमें से सवा पांच लाख में से कोई भी डिडक्शन आपको नहीं मिलेगा। हालांकि आपको लोअर टैक्स रेट्स का फायदा मिलेगा जो हमने आगे देखे वो, पर लोअर टैक्स रेट्स के फायदे लेते हुए भी इस केस में आपका टैक्स बनेगा दो लाख अट्ठासी two lakhs eighty eight thousand six hundred, दो लाख अठासी हजार छह सौ। तो इस दोनों का फर्क आप देखें तो 85,800 का फायदा आपके लिए बना रहेगा अगर आप पुरानी स्कीम को पकड़ के रखते हैं। अब एक दूसरा केस स्टडी लेते हैं और उस पर से हम कुछ नियम या निष्कर्ष पर आएंगे। अब मान लीजिए इसी सैलरी टैक्स पेयर का एक अपना एचयूएफ भी है और वो एचयूएफ में उसने 15 लाख की इन्वेस्टमेंट इनकम वगैरह का प्लानिंग किया है जो उसकी टैक्सेबल इनकम है, और वो सोचता है कि मुझे इसमें कोई डिडक्शन नहीं लेना है, तो ये जो उसका 15 लाख पर टैक्स बनेगा according to the old scheme तो two lakhs seventy three thousand, दो लाख तिहत्तर हजार का टैक्स होगा। और अगर वो नई स्कीम को चुनता है तो उसका टैक्स होगा केवल एक लाख पिचानवे हजार, ninety one lakh ninety five thousand. तो टू लैख सेवेंटी थ्री थाउजेंड और वन लैख नाइन्टी फाइव थाउजेंड का डिफरेंस सेवेंटी एट थाउजेंड हुआ। तो इस केस में वो अगर नई स्कीम की पसंदगी करता है क्योंकि उसको डिडक्शंस नहीं लेने हैं तो सेवेंटी एट थाउजेंड का फायदा हो सकता है। अब ये दोनों केस स्टडीज को ध्यान में रखते हुए हम दर्शकों को एक छोटा सा, एक बहुत इंटरेस्टिंग एक चार्ट की एनालिसिस पेश करना चाहते हैं कि व्हाट इज दैट पॉइंट जिसको हम कट ऑफ कहेंगे या you know जिसके ज्यादा या कम डिडक्शंस होने के आधार से आपका प्लानिंग कर सके आप। तो ये जो एक चार्ट में हम दिखा रहे हैं कि आपके डिडक्शंस अगर ढाई लाख रुपए से ज्यादा है आपके केस में, ढाई लाख, तीन लाख, साढ़े तीन, चार, साढ़े चार, जैसे सवा पांच लाख का हमने एक एग्जाम्पल लिया, वो सब केसेस में आपको टैक्स का काफी फायदा, टैक्स का सेविंग होगा। और जहां आपके डिडक्शंस ढाई लाख रुपए से कम हो जाते हैं और आपकी आय जो है ऑफ कोर्स पंद्रह लाख से ज्यादा है ये दोनों केसेस में, तो वो केस में आप जैसे देखेंगे जैसे ढाई लाख से कम होता है आपका डिडक्शन, वो आपको फायदा फिर पुरानी स्कीम में नहीं रहता है। You will be much more benefited going for the new scheme, जैसे हमने वो हमारे केस स्टडी टू में देखा। और इसके साथ हमें एक ये भी बात ध्यान में रखनी है पूजा कि अगर आपकी इनकम बहुत कम है, माना आठ दस लाख रुपए के अंदर है, तो उस केस में तो आप अगर दो तीन लाख के भी डिडक्शंस प्लान करके पांच लाख के अंदर आपकी इनकम ला सकते हैं तो आपको फायदा क्या होगा कि आपको 87A का रिबेट, क्योंकि ये ख्याल में रखिए whether you are under the old scheme और न्यू स्कीम, दोनों में आपको रिबेट का फायदा मिलता है। तो रिबेट का लाभ लेते हुए आपको टैक्स हो जाएगा जीरो। तो जहां छोटी इनकम है और कुछ छोटे-छोटे डिडक्शंस भी है, वहां शायद old scheme, old is gold, ये ख्याल रखना है। तो इसके आधार से what are the conclusions that we will draw? Pooja, conclusion ये रहेगा हमारा सबसे पहले कि अगर 15 लाख से आपकी ज्यादा इनकम है तो आप 2.5 लाख से ज्यादा आपके डिडक्शंस हैं तो OLD को प्रिफर करिए, 2.5 लाख से कम है तो NEW की ओर नजर करिए। अगर आपकी फैमिली की जो एंटिटीज हैं ज्यादा आपकी 1 2 3, तो उसमें आपको SMART PLANNING या आउट ऑफ द बॉक्स जो आपने बताया, क्या थिंकिंग होना चाहिए कि जितने डिडक्शंस हैं सबको एक में इकट्ठे करके ज्यादा से ज्यादा 2.5 लाख के ऊपर उसको बना के आप उधर क्लेम करिए। मान लीजिए इंडिविजुअल में आपने ये सब क्लेम करके 4-5 लाख के डिडक्शंस किए, फायदा है आपके लिए। और वाइफ और आपका एचयूएफ है उसमें आप कुछ क्लेम मत करिए, आपको फायदा रहेगा। तो ये जो बात है ये आपको ख्याल में रखनी है। और 5 लाख से कम है तो मैंने जैसे आपको बताया वहां OLD में बी मच बेटर।